आज विडियो में हम कुरती का बेक नेक डिजाइन बनाएंगे लिकिन इसे पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने भूले तो चलिए श्रू करते हैं अपना अच का विडियो नेक बनाने के लिए हमने बुकरम ली है जिसकी लेंद है 13 इंचीज और इसकी चोड़ाई है 10 इंचीज इसको हमें सेंटर से सिधा मोड़ना है अब हम नेक की चोड़ाई का निशान लगाएंगे जो कि 4 इंचीज है यहां से भी 4 सभी निशानों को हमें अच्छे से मिलाना है और नेक की लेंद आप अपने पसंद के कोड़िंग मना सकते हैं यहां पर मैं बनाऊंगे 12 इंचीज अब हमें नेक की कटिंग करनी है पैब्री की रोंग साइड नेक की चोड़ाई का निशान लगा कर हमें नेक को अटेज करना है सेंटर में निशान लगाएंगे नेक की चोड़ाई हमारी 8 इंचीज है अब हमें एक्स्ट्रा फैब्री को कट करना है एक्स्ट्रा फैब्री को मोड़ती हुए नेक पर हम सिलाई लगा लेंगे नेक को सेंटर से मोड़ते हुए हमें कट लगाना है अब ही दूसरी साइड से आप देख सकते हैं जो हमारी किनारी होगी बुक्रम की उसके साथ हमें यहां पर ड्रो करना है क्योंकि यह लाइनिंग है और पतला फैब्रीक है तो हमें यहां से यह साफ दिख रहा है कि हमें सिलाइका लगाने है एट इंच इसक हम लूप लगाएंगे यहां से दो-दो इंच के गैप पर हमें लूप लगाने है एक साइड हम पाच पाच लूप लगाएंगे अभी लूप बनाने के लिए हमने यह मोटी डोरी बनाई है इसके हम छोटे-छोटे पीसिस कट करेंगे अभी जो हमने निशान लगाया था उसी के उपर हमें सिलाइ लगानी है इस तरह से डोरी को मोडते हुए हमें लूप बनाना है और जो लूप है हमारा वो बहार वाली सैड रहेगा अब दूसरी सैड भी हम इसी तरह से लूप लगाएंगे अब हमें कुर्ती का बैक पार्ट लेना है और राइट साइड सेंटर में सिधा निशान लगाना है नेक को अच्छे से हम सेंटर में मिला लेंगे अभी हमें नेक पर लगानी है सिलाई एक्स्ट्रा फैब्री को कट करना है अब हम नेक पर छोटे छोटे कट लगाएंगे नेक को रोंग साइड टर्न करते हुए यहाँ पर बड़ाटा का करके हमें सिलाई लगानी है बाद में हैं स्टिश करके हमें सिलाई को निकाल देंगे इसके बाद हम नेक पर लेस लगाएंगे यह हमने बीर्ट से वाली लेस ली है बारीट वन फूट की हल्प से हम इसे नेक पर लगा लेंगे हमें। झाल झाल अब हमें बारिक लंबी डोरे बनानी है इसकी वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा डोरी को हम इस तरह से लूप में से डाल लेंगे और जो हमारी डोरी की नोट लगेगी वो उपर वाली साइड जाएगी निडल के हैप से हम डोरी को लूप में से डाल लेंगे अच्छे से देखिए डोरी को हमने डाल लिया है उसके बाद हम बनाएंगे फैब्रिक टासल्स यह मैं आपको यहाँ पर रफली बना के दिखाऊंगी डोरी को हमने बना लिया है और यह हमने एक स्क्वेर पीस कट किया है फैब्रिक का इसको हम मोड लेंगे इसके लंबाई और चोड़ाई आप अपने पसंद से ले सकते हैं अभी हमें इसकी हलकी सी वलाई करनी है आप जितना बड़ा टासल बनाए उतना ही बड़ा पीस कट कर ले और यह कुछ यह बीड्स की लेसली है बीड्स उपर की तरफ रखते हुए राइट साइड हम इसको स्टिच करेंगे अब इसको हमें रोंग साइड टरन करना है और एक और से लाई लगा देंगे यहाँ पे आप डोरी को इस तरह से रखना है किनारी पर हम एक सिलाई लगा देंगे इसको राइट साइड टरन करना है और हमारा फैब्रिक टासल बनके रेडी हो जाएगा पूरा डिजाइन हमारा बनके रेडी है पेहनने के बाद यह कुछ इस तरह से दिखेगा अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना ने भूले अब हम मिलेंगे अपनी नेक्स टूडियो में तब तक लिए बाई